अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel chemistry ETEA online. आज की इस वीडियो में हम लोग Alkyl halide के चैप्टर से एक छोटा सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं, that is reactivity of alkyl halide. और reactivity of alkyl halide पर मतलब बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। मैं आपको कुछ ऐसे बेसिक कंसेप्ट बताऊंगा जिस कंसेप्ट की मदद से आप लोग उनको बहुत आसानी से सॉल्व करोगे। स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहली बात यह है कि अगर आप लोगों ने Alkyl halide की reactivity के बारे में पढ़ना है तो ये बात ध्यान में रख लीजिए कि हमारे पास जितना हेलोजन का साइज़ बड़ा होगा उतना ही ये ज़्यादा रिएक्टिव होगा। जैसे हम जानते हैं कि हेलोजन फैमिली हमारे पास है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। अगर हम डाउन द ग्रुप आते हैं तो हमारे पास साइज़ क्या होता है बेटा, atomic size will tend to increases. अगर साइज़ बढ़ता है तो साइज़ बढ़ने की वजह से हमारे पास क्या होती है, इनकी reactivity बढ़ जाती है। reactivity क्यों बढ़ती है? Because हमारे पास इस एलिमेंट की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो घट जाती है, डिक्रीज हो जाती है डाउन द ग्रुप। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे कि जितना हमारे पास एक हेलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितना हमारे पास कम होगा उतना ही ये ज़्यादा रिएक्टिव होगा। तो दोनों के साथ रिलेशनशिप क्या होगा बेटा, दैट इज इनवर्स। अगर किसी बच्चे का ध्यान साइज ऑफ हेलोजन और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हेलोजन की तरफ नहीं जाता तो एक और पॉइंट भी है, वो क्या है, हम लोगों ने कार्बन और हेलोजन के दरमियान इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस निकाल देना है। जैसे हमारे पास क्या है, लेट्स सपोज कर लीजिए हमारे पास हेलोजन की जगह पर क्लोरीन कनेक्टेड हो तो कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5 और क्लोरीन की है 3.0, तो यहाँ पर इससे क्या आंसर आ जाएगा बेटा, 0.5 इससे डिफरेंस निकल आया। तो सीधा सीधा पॉइंट बताता है कि जितना हमारे पास electronegativity, electronegativity difference carbon halogen के दरमियान जितना हमारे पास ज़्यादा था उतना ही हमारे पास reactivity कम होगा। तो सिंपल सी पॉइंट है कि इस साइज ऑफ हेलोजन के साथ डायरेक्ट और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ हेलोजन और electronegativity difference of carbon halogen के दरमियान इनके साथ reactivity का ऑर्डर इनवर्स ले लेंगे। ये बात समझ गए बेटा। बाकी हम सब लोग को ये बात मालूम होती है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डाउन द ग्रुप घट जाती है और मोस्टली सबसे ताकतवर एलिमेंट हमारे पास पीरियोडिक टेबल में जो है दैट इज फ्लोरीन, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है दैट इज 4, क्लोरीन की 3, ब्रोमीन की 2.8 और आयोडीन की 2.6। अब इन बेसिक पॉइंटों पर हम अपने क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास ETEA 2019 में दिया है, वो कहते हैं कि इसमें हमारे पास कौन सा Alkyl halide सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है। तो क्या बोला बेटा, हमारे पास बोल दिया कि सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है। अब आप बेटा देखो पहला पॉइंट अप्लाई कर लीजिए। अब ये देखते हो कि एटॉमिक साइज ऑफ हेलोजन किसका सबसे ज़्यादा है, तो बोलो बेटा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, किसका, आयोडीन का। तो हमारे पास जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन डी। अगर कोई बच्चा ये कहते हैं कि नहीं साइज की तरफ नहीं दूसरे पॉइंट पर चले जाओ, तो हम सभी ये बात जानते हैं बेटा कि आयोडीन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो सबसे कम है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमारे पास हेलोजन की जितनी कम होगी उतनी ज़्यादा इसकी reactivity होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, सेकंड नंबर क्वेश्चन हमारे पास जो आया है वो कहते हैं कि which of the reactant pair you think give fastest reaction. इसमें हमारे पास कौन से रिएक्टेंट के पेयर है, जोड़े हैं, जिनका रिएक्शन सबसे फास्टेस्ट है। तो देखो बेटा, पहला दिया है कि मिथाइल आयोडाइड और फ्लोरीन गैस मिलके। तो देखो बेटा, मैंने आपको बता दिया, आप लोगों ने और कुछ नहीं कर देना है, आप लोगों ने देखना यहाँ पर यह है कि Alkyl halide की reactivity पर बात कर रही जा रहे। अब मुझे ये बता दो कि सबसे ज़्यादा बड़ा साइज किसका है। तो बड़ा साइज तो यहाँ पर कनेक्टिविटी में अगर देखा जाए तो हमारे पास आयोडीन की है, आयोडीन का साइज सबसे बड़ा है, क्लोरीन का हमारे पास छोटा है, ब्रोमीन का हमारे पास थोड़ा बड़ा है, फ्लोरीन का सबसे छोटा है। अगर ऑर्डर के लिहाज से देखा जाए तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, सबसे बड़ा आयोडीन, फिर ब्रोमीन, फिर क्लोरीन, और सबसे छोटा हमारे पास कौन होगा, that is fluorine. तो मुझे बताओ बेटा, सबसे हाईएस्ट साइज किसकी है, बड़ी साइज किसकी है? तो बड़ी साइज है आयोडीन की। तो ये वाला जो पेयर हमारे पास होगा वो बहुत ही जल्दी और रैपिडली रिएक्शन कर देगा। तो the correct answer is option A. अब दूसरा पॉइंट ये है कि यहाँ पर जो पड़ोस में देख, देखा जाए तो हमारे पास फ्लोरीन है। देखो बेटा, हम इस मेंबर की बात करा देते हैं, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. अब देखते हैं कि ये फ्लोरीन हमारे पास जो है वो सबसे टॉप पर है, तो मतलब यहाँ पर जो क्लोरीन है वो इससे कमज़ोर है, उसको आसानी से हटा सकता है, ये इसको हटा सकता है और ये इसको हटा सकता है। तो इसका मतलब क्या होगा कि फ्लोरीन आयोडीन को सेकंडों के हिसाब से हटा देगा, क्योंकि वो फैमिली मेंबर में हमारे पास सबसे छोटा है, सबसे लेस पावरफुल है। यहाँ पर फ्लोरीन क्लोरीन को हटाएगा पर थोड़ा सा मेहनत है, समाजतें करनी पड़ेगी। यहाँ पर देखो बेटा, क्लोरीन भी ब्रोमीन को हटा देगा क्योंकि इससे छोटा मेंबर है, और यहाँ देखो आयोडीन फ्लोरीन को हटा सकता है नहीं, ये तो सबसे छोटा मेंबर है, तो ये फ्लोरीन को कैसे हटाएगा। तो करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है बेटा, that is option A. Next question हम लोग को दे रखा है बेटा, कहते हैं कि एक्वियस के ओ एच हमारे पास सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कराता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कराता है Alkyl halide में। तो कहते हैं कि हमारे पास इनमें से ऐसा कौन सा Alkyl halide होगा जिस पर एक्वियस के ओ एच बहुत आसानी से अटैक करेगा। यार अटैक की बात कर रही है, reactivity की बात हो रही है कि सबसे जल्दी इसका किसका reactivity होगा, बोलो जल्दी करो बेटा। हमारे पास देखो सारों में अल्काइल ग्रुप सेम है, इथाइल इथाइल इथाइल, सारों में इथाइल, पर हमारे पास क्या दे रखे है, एक में क्लोरीन, फिर में ब्रोमीन, फिर हमारे पास फ्लोरीन और फिर दे रखा है आयोडीन। मतलब ये हमारे पास कनेक्टेड फॉर्म में आ चुके हैं। तो मुझे बताओ सबसे बड़ा साइज किसका, आयोडीन का। सबसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हमारे पास सबसे कम किसकी, तो सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी, आयोडीन की। और सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस किसका, आयोडीन का और कार्बन का। देखो बेटा कार्बन और आयोडीन, आयोडीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.6, कार्बन का 2.5, तो इससे आंसर आया 0.1। तो हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस भी सबसे कम इसकी, तो ई एन डी कम इसकी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इसकी कम, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसकी कम, एटॉमिक साइज इसकी सबसे ज़्यादा, तो ऑटोमेटिकल बात है इसकी reactivity सबसे ज़्यादा होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास जो दे रखा है उसको सॉल्व कराते हैं। देखो बेटा हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है, कहते हैं कि the compound which has highest boiling point in the following is, कि सबसे हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट हमारे पास इसमें सब किसका है। तो देखो पहले दे रखा है methyl chloride, methyl iodide, methyl bromide या बोथ ए एंड बी। तो देखो बेटा बॉइलिंग पॉइंट के लिए तो सिंपल सा रिलेशन है, वो तो सब बच्चों को मालूम होता है कि जो बॉइलिंग पॉइंट का रिलेशन है that will be directly proportion to intermolecular forces, और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस डायरेक्टली रिलेटेड होता है बेटा मॉलिक्यूलर वेट को, चाहे तुम आर के रिस्पेक्ट पर बात करो या एक्स के रिस्पेक्ट पर बात करो। मतलब अगर हमारे पास आर का मॉलिक्यूलर साइज बढ़ता है तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, और अगर एक्स मतलब हेलोजन की एटॉमिक साइज बढ़ती है तो बॉइलिंग पॉइंट भी ऑटोमेटिकली बढ़ेगी। तो यहाँ पर तो मिथाइल मिथाइल सब में एक ही दे रखा है। अब यहाँ ये पूछा है कि सबसे बड़ा साइज किसका है, बोलो किसका है, तो हम बोलेंगे आयोडीन का। तो आयोडीन का साइज सबसे बड़ा होने की वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा। तो the correct answer is option B. तो देखो बेटा बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन आए थे, आप लोगों को छोटा बहुत सा कंसेप्ट आप लोगों को लेना है और बाकी इस बात की फिक्र नहीं करनी है। इटा बहुत ही सिंपल सा टेस्ट है, मतलब हम लोगों ने इन बेसिक पॉइंटों पर तवज्जो देना है तो हम लोग उनको बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो डोंट वरी, हम लोग ETEA टेस्ट से डर नहीं रहे, ETEA टेस्ट से हम मुकाबला करेंगे। वो बहुत ही सिंपल सा टेस्ट है। अगर आपने ये बोल दिया कि ETEA टेस्ट बहुत ही सिंपल टेस्ट है, NUST से बहुत सिंपल टेस्ट है, MDCAT सिंपल है, तो मतलब हम लोग किसी भी टेस्ट से नहीं डरेंगे, हमारे दिमाग में टेंशन नहीं बढ़ेगा। तो हमारे, हमारे साथ क्या होगा बेटा, हम स्टडी को बहुत अच्छे तरीके से कर लेंगे। पर अगर हम ये बोलेंगे कि यार ETEA टेस्ट बहुत डिफिकल्ट टेस्ट है, प्लाना टेस्ट बहुत डिफिकल्ट टेस्ट है, तो सर में टेंशन बढ़ेगा और टेंशन बढ़ने से आप लोग कोई स्टडी नहीं कर पाओगे। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।